Let's balance this chemical equation. So this is left hand side, this is right hand side. इस इक्वेशन में कौन कौन से एलिमेंट प्रेजेंट है देखिए, potassium, oxygen, hydrogen, sulphur. So यहाँ पर हम लिख देंगे potassium, oxygen, hydrogen and sulphur. Same element को हम राइट हैंड साइड पर भी लिख देंगे। Then next left hand side पर पोटेशियम के कितने एटम हैं, वन। ऑक्सीजन कितने हैं, one plus four that is five. Then hydrogen कितने हैं, one plus two three, and sulphur कितने हैं, one. Then next right hand side पर देखिए पोटेशियम के कितने एटम हैं, two, oxygen four plus one five, hydrogen two and sulphur के वन एटम है। तो पोटेशियम देखिए यहाँ पर वन है, यहाँ पर टू है, तो यहाँ पर भी हमें टू करना है, तो हम क्या करेंगे, ये जो पोटेशियम है इसके फ्रंट में टू लगा देंगे। सो पोटेशियम बैलेंस हो गया, दोनों तरफ टू टू एटम हो चुके हैं पोटेशियम के। अब यहाँ पर देखिए जब यहाँ पर हमने फ्रंट में टू लगाया तो ऑक्सीजन कितने हो गए यहाँ पर, टू प्लस फोर सिक्स, यहाँ पर ऑक्सीजन के सिक्स एटम हो चुके हैं। और हाइड्रोजन कितना हो गया है, टू प्लस टू फोर। अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर ऑक्सीजन के सिक्स एटम है और यहाँ पर फाइव है, तो फाइव एक और नंबर है, तो इसको हम ऐसे ही रहने देंगे। इसके बाद वाले एलिमेंट को बैलेंस कर लेते हैं। यहाँ पर फोर है, यहाँ पर टू है, तो यहाँ पर हमें करना है फोर, तो हम क्या कर सकते हैं, ये हाइड्रोजन इसके फ्रंट में हम टू लगा देंगे तो कितना हो जाएगा, टू टू सा फोर। सो हाइड्रोजन बैलेंस हो गया। अब यहाँ पर देखिए ऑक्सीजन को देखिए, अब ऑक्सीजन कितने हो गए हैं, यहाँ पर टू है और यहाँ पर फोर है, फोर प्लस टू सिक्स, सो यहाँ पर ऑक्सीजन सिक्स हो चुके हैं। सो ऑक्सीजन बैलेंस हो गया और सल्फर तो पहले से बैलेंस है। Now this is the balance chemical equation.